VK MISHRA present. हमारे चैनल पर बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं।
जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का हमारे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियां प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आज मैं आपको आज के Dainik panchang के बारे में बताने जा रहा हूं। आज दिनांक 26 दिसंबर 2020, दिन शनिवार। शनिवार भगवान हनुमान और शनिदेव का दिन माना गया है। आज जिनका भी जन्मदिन है उनको उनके जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सभी भक्तों के ऊपर शनिदेव और हनुमान जी का कृपा सदैव बना रहे। आज मार्गशीर्ष अग्रहण माह शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि होगी। अगले दिन रात्रि चार बजकर उन्नीस मिनट तक, सूर्योदय सुबह छह बजकर तैंतीस मिनट और सूर्यास्त शाम पाँच बजकर छह मिनट। चंद्रोदय यानी कि चंद्रमा उदित होंगे दोपहर दो बजकर बीस मिनट पे और चंद्रा यानी कि चंद्रमा अस्त होंगे रात्रि तीन बजे। सूर्य धनु राशि में रहेंगे और चंद्रमा मेष राशि में। यह हेमंत ऋतु है, अयन दक्षिणायन रहेगा। नक्षत्र की बात करें तो भरणी नक्षत्र सुबह दस बजकर छत्तीस मिनट तक। दिशाशूल की बात करें तो आज शनिवार दिन होने के कारण आज के दिन उत्तर, पूर्व और ईशान्य दिशा की यात्रा ना करें, यह लाभकारी नहीं होगा। अगर ज्यादा जरूरी हो घर से बाहर निकलना तो आज के दिन घर से अदरक, उड़द की दाल या तिल खाकर बाहर निकले। इससे पहले पांच कदम पीछे चले, फिर अपने गंतव्य की ओर आगे बढ़े। आज शनिवार का दिन हनुमान जी और शनिदेव का दिन माना गया है। आज के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके अपने सभी नित्य क्रियाओं से निवृत्त होकर के गंगा नदी या घर के जल में ही थोड़ा सा गंगा जल मिला करके स्नान करे, शुद्ध वस्त्र धारण करे। उसके बाद पीपल के वृक्ष में गुड़ और तिल मिश्रित जल अर्पण करे तो यह बहुत ही लाभकारी होगा। पीपल के वृक्ष में सभी देवी देवताओं का वास माना गया है। इससे सभी देवी देवता शांत रहते हैं और आशीर्वाद प्रदान करते हैं। तो पीपल के वृक्ष में गुड़ और तिल मिश्रित जल डाले तो बहुत ही लाभकारी होगा। आज के दिन शनिदेव के मंदिर में जाकर के शनिदेव को सरसों का तेल चढ़ाए और सरसों का तेल दान करें तो बहुत ही लाभकारी होगा। आज हनुमान जी का पूजन करें, हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं, लाल चोला चढ़ाएं और उन्हें लड्डू का भोग लगाएं तो बहुत ही लाभकारी होगा। हनुमान चालीसा, सुंदरकांड आदि का पाठ करें तो अति उत्तम और लाभदायक होगा। हनुमान जी का पूजन करने वाले को बुद्धि और बल की प्राप्ति होती है। आइए जानते हैं आज के शुभ मुहूर्त के बारे में। शुभ मुहूर्त की बात करें तो अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर उनतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर ग्यारह मिनट तक। गोली कालम समय होगा सुबह छह बजकर तैतीस मिनट से सुबह सात बजकर बावन मिनट तक। राहु काल समय की बात करें तो राहु काल समय के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए, यह लाभकारी नहीं होता है। तो राहु काल का समय होगा सुबह नौ बजकर ग्यारह मिनट से सुबह दस बजकर इकतीस मिनट तक। यह विक्रम संवत दो हजार सतहत्तर प्रमादी है और शक संवत उन्नीस सौ बयालीस सरवरी। तो यह जानकारी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हो तो हमारे इस चैनल को लाल बटन दबा करके सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन घंटी दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने मित्रों के साथ शेयर करें। सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।